हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो के बारे में देखूंगा एक onida कंपनी का टीवी का प्रॉब्लम, ठीक है दोस्तों। और ये टीवी सप्लाई देने के बाद ही तो दोस्तों आपको देखूंगा क्या प्रॉब्लम आता है। अब खुद देख लीजिए। जब ये टीवी पर लाइन दे देता हूँ, देने के बाद ये अंदर से एक टाइप टिक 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 आवाज़ निकलता है, ठीक है दोस्तों। आप देख सकते हो और सुन सकते हो, ये टीवी ऑन नहीं हो रहा है और इंडिकेटर भी नहीं चल रहा है। तो आइए इसका बैक कवर मैं ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये पीसी का मैं बैक कवर ओपन कर, कर लिया है। और दोस्तों आप देख सकते हैं ये नॉर्मल सा एक चौदह इंच टीवी है। और दोस्तों ये पीसीबी काम करने के लिए इसका जो वायरिंग होता है थोड़ा सा मैं ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि इसका जो नॉर्मल वायरिंग ये साउंड का जैक मैं ओपन कर देता हूँ, क्योंकि पीसीबी उल्टा करने के ए, काम करने के लिए आसान हो जाएगा। और उसका बाद डिगेसिंग कॉयल का वायर मैं कनेक्शन ओपन कर देता हूँ। और करने के बाद सिर्फ एसी का एसी वायर मैं कनेक्शन दे के रखा है। और उसका बाद पीसीबी को ओपन करके आपको एक बार दिखा देता हूँ और मैं भी देख लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो आ, ये छोटा वाला एक प्रोसेस मेमोरी आईसी यूज़ किया है। तो ये फर्स्ट मैं पीसीबी को सेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये पीसीबी को मैं सेट कर लिया है और देख देख सकते हो आप, इस पर एक चिप आईसी यूज़ किया है जो प्रोसेसर आईसी और ये छोटा वाला मेमोरी आईसी है, ठीक है। और उसका बाद फर्स्ट एक्चुअली टिक टिक आवाज़ जो ये आउटपुट Transistor से ही होता है, इसलिए Transistor को फर्स्ट एक बार मेजर करूँगा डिजिटल मीटर से। तो दोस्तों मीटर को बार्जर रेंज पर रखना होगा और बार्जर रेंज पर रख के आपको एक बार दिखा देता हूँ कि इसका जो आउटपुट Transistor, दोस्तों आप देख लीजिए Transistor शॉर्ट बता रहा है, ठीक है। तो ये Transistor शॉर्ट हो गया है। Actually CRT TV का अधिक जो प्रॉब्लम होता है आउटपुट Transistor शॉर्ट हो जाता है, इसका बहुत रीजन हो सकता है। तो आइए शुरू से लास्ट तक ये वीडियो देखिए, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको करके दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों फर्स्ट ये Transistor को मैं ओपन किया है, ठीक है। ये Transistor शॉर्ट था, तो दोस्तों दोबारा मैं जब ये Transistor लगाऊंगा ये भी शॉर्ट हो सकता है, तो इसीलिए आपको दिखाता हूँ। देखिए ये पुराना वाला Transistor है, ये मैं ओपन करके रखा है। तो एक्चुअली फर्स्ट ये Transistor क्यों काट किया है, ठीक है, इसके बारे में आपको जो दिखाऊंगा, देखिए ये जो E S T supply line ये चॉपर से जो जाता है, बीच में ये जो रेजिस्ट जंपर होता है, जो E S T supply pin पर ये सप्लाई दिया जाता है। तो दोस्तों ये डायोड का बाद वो जंपर में ओपन कर दिया है, क्योंकि कभी-कभी हाई वोल्टेज से पावर problem से वो हाई वोल्टेज का बजाय आउटपुट Transistor काट जाता है, तो इसलिए एक डैमी लोड में कनेक्शन करके रखा है। तो दोस्तों ये हंड्रेड वाट का एक डैमी लोड है, ठीक है दोस्तों। ये डैमी लोड E S T supply पर कनेक्शन करके आपको दिखाता हूँ और सेट पर लाइन दे के आपको दिखाऊंगा कितना वोल्ट आता है, ये एक बार आपको देखना होगा, ठीक है। क्योंकि हाई वोल्ट आने का बाद वो Transistor लगाएगा तो वो भी काट जाएगा। तो ठीक है, मैं E S T supply open करके और वोल्टेज दे के एक बार देख लेता हूँ और आपको भी दिखा देता हूँ इसका जो E S T supply voltage कितना आता है, ये भी आपको इस तरह देखना होगा। तो दोस्तों बहुत कुछ वीडियो में आपको दिखाया और बताया कि E S T supply open करके ही आपको जो E S T supply voltage check करना होगा, क्योंकि पावर ओके है कि नहीं है। तो दोस्तों अभी मैं चेक करके देख लेता हूँ और आपको भी दिखाता हूँ। आप देख सकते हो इस पर hundred sixteen volt E S T supply okay है। तो दोस्तों तो इसका बाद आपको और अच्छा करके एक बार दिखा देता हूँ, एक बार देख लीजिए। देखिए हंड्रेड फिफ्टीन वोल्ट का आसपास ई एस टी सप्लाई ये ओके है। तो ठीक है, उसका बाद मैं आउटपुट Transistor एक बार लगाऊंगा, ठीक है दोस्तों। ये मैं आउटपुट Transistor लगाने का बाद ही दिखाता हूँ। तो दोस्तों फाइनली आउटपुट Transistor में कनेक्शन काट दिया। ये पुराना वाला Transistor था, वन एट जीरो थ्री का Transistor है। और दोस्तों ये जो जंपर मैं ओपन करके रखा है, ये ऊपर से ही मैं जंपर काट दिया जो E S T supply line. और दोस्तों एक बात ये ध्यान दीजिए, ई एस टी problem से भी आउटपुट Transistor काट जाता है और योग problem से ही से भी Transistor काट जाता है। तो इसीलिए तो फर्स्ट तो ई एस टी ओपन करना बहुत ही टफ, क्योंकि इसका बहुत पिन है। तो इसीलिए फर्स्ट आपको जो योग कॉइल का जो कनेक्शन होता है, आप देख सकते हो ये वर्टिकल का लाइन और ये जो लाल वाला और ये जो ब्लू वाला ये हॉरिजॉन्टल का लाइन है। तो फर्स्ट ये हॉरिजॉन्टल सिर्फ हॉरिजॉन्टल कॉइल को ओपन कर दीजिए। तो दोस्तों मैं ये ओपन कर दिया है। और दोस्तों देखिए इसका जो इंडिकेटर ये नॉर्मल से मैं लाइन दी के एक बार देख लेता हूँ, ठीक है दोस्तों। ये आउटपुट Transistor दोस्तों देखिए मैं लाइन दे दिया। तो दोस्तों क्या लगता है ई एस टी ओके होगा तो ये Transistor नहीं काटेगा, ठीक है। तो लगता है कि ई एस टी ओके है, इसलिए मैं कंफर्म हो गया कि ई एस टी ओके है। आउटपुट Transistor अभी रुक गया है। तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन पर लाइट भी नहीं है। तो ठीक है, इसका दूसरा कारण हो सकता है, इसका ऊपर बाद में देखूंगा, क्योंकि vertical line आ सकता है लेकिन तब भी नहीं आया है। लगता है कि सेट स्टैंड बाई मोड पर है। तो उसका बाद E S T okay confirm हो गया, पावर वोल्टेज ओके कन्फर्म हो गया। उसके बाद योग कन्फर्म होने के लिए लास्ट में योग लगाऊंगा, ठीक है। योग तो योग कनेक्शन कर दिया। उसका बाद मैं दोबारा सेट पर लाइन दे देगा, क्योंकि जब योग शॉर्ट हो जाएगा तो आउटपुट Transistor भी काट जाएगा। तो दोस्तों अब देख लीजिए पावर इंडिकेटर भी जल गया और आउटपुट Transistor भी रुक गया। लगता है कि योग भी ओके है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कभी-कभी Transistor लगाने के बाद साथ साथ भी काट जाता है, इसलिए स्टेप बाय स्टेप आप जब करेगा तो एक ही Transistor से भी आप problem solve कर सकते हो। तो ठीक है, ये मैं कनेक्शन कर दिया योग। उसका बाद अभी लाइट नहीं है। तो दोस्तों आइए उसका बाद वोल्टेज का साथ चेक करके आपको एक बार दिखा देता हूँ लाइट आने का जो रीज़न होता है। तो दोस्तों ये देखिए, ये एस टी सप्लाई का जो लाइन, ये देखिए वन सिक्सटीन वोल्ट फिफ्टीन वोल्ट का आसपास ये वोल्टेज ये ओके है। और दोस्तों आपको और क्लियर करके दिखाता हूँ, ई एस टी जब ऑन हो जाएगा, ऑन होने का बाद ये जो वन एट्टी वोल्ट का लाइन है, इस पर अभी जो ई एस टी सप्लाई जितना होता है यही आपको देखना होगा। और डायोड का पॉजिटिव पिन पर आपको वन हंड्रेड एट्टी वोल्ट को देखना होगा जो बेस बोर्ड पर सप्लाई दिया जाता है। तो दोस्तों ये सेम वोल्ट है, इसलिए लगता है कि ये टीवी स्टैंड बाई मोड पर है। तो ठीक है, मैं बॉटम स्विच पुश करके इसको स्टैंड बाई से रिलीज़ करने का कोशिश करता हूँ, क्योंकि मेरा पास अभी रिमोट नहीं है, कस्टमर इसका रिमोट नहीं लेके आया है। तो दोस्तों इसका स्टैंड बाई मोड से मैं ऑन कर दिया और उसका बाद एक बार ये वन हंड्रेड एट्टी वोल्ट का लाइन दोस्तों देख लीजिए, ये हंड्रेड सिक्सटी वोल्ट का सेवेंटी वोल्ट का आसपास आ गया। लगता है कि एस टी ऑन हो गया है। दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन पर हल्का सा लाइट आ गया है। तो दोस्तों एक्चुअली ये ब्लैक स्क्रीन होना चाहिए, लगता है कि थोड़ा सा ई एस टी हाई करके वो जो वेरिएबल प्रीसेट हाई करके रखा है। तो दोस्तों देखिए मैं दोबारा अलग बॉटम पुश करके आपको दिखा दिया कि इसका लाइट बिल्कुल ओके आ गया है। तो ठीक है दोस्तों, ये देखिए जो वन एट्टी वोल्ट का लाइन देख दोस्तों देखिए इस पर वोल्टेज जब आ गया, इसलिए आपको कंफर्म होना चाहिए कि एस टी ऑन हो गया है।
तो एक्चुअली जो इस वीडियो में मैं जो स्टेप बाय स्टेप आपको करके दिखाया कि जब आउटपुट Transistor बार बार काट जाता है तो इसीलिए स्टेप बाय स्टेप आपको आप चेक करके Transistor लगाएगा तो आपको ई भी कन्फर्म हो जाएगा और योग भी कन्फर्म हो जाएगा, कुछ पास प्रॉब्लम है कि नहीं है। तो दोस्तों एक्चुअली इसका रीज़न क्या है जो Transistor काट गया है, आइए इसके बारे में आपको बता देता हूँ। ठीक है दोस्तों। दोस्तों देख लीजिए, ये जो हॉरिजॉन्टल का जो कनेक्शन ये अलग साइड है और वर्टिकल की अलग साइड है। तो दोस्तों ये हॉरिजॉन्टल कनेक्शन लाइन है। तो अभी मैं अच्छा करके देखा है कि ये जो जैक होता है ये बहुत ढीला था, लूज कॉन्टैक्ट था। ठीक है दोस्तों, ये देखिए जो पिन, इसका मिडिल पिन ओपन है और दोनों साइड वो हॉरिजॉन्टल के योक का कनेक्शन है। ये ये लूज था, इसलिए ये पिन को मैं ओपन किया और ओपन करने का बाद दोस्तों आपको देखूंगा ये जो बूस्ट पीएफ होता है, सोलह सौ वाला पीएफ होता है, कभी-कभी ये पीएफ लूज होने के लिए भी आउटपुट Transistor काट जाता है। ठीक है, तो ये सॉकेट, ये जैक को मैं अच्छा करके क्लियर करके मैं लगा दिया और टीवी को मैं पूरा ही आ, आ, बैक कवर पूरा ही रेडी करके आपको एक बार ऑन करके दिखाता हूँ, क्योंकि ये टीवी लाइन देने के बाद एक बार स्टैंड बाय से रिलीज़ करना होगा। तो दोस्तों ये बटन पुश करने के बाद दोस्तों ये स्टैंड बाय से रिलीज़ हो जाता है। तो दोस्तों आप खुद देख लीजिए ये टीवी स्टैंड बाय से रिलीज़ हो गया है। तो दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और ये चैनल पर आप नया है तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और दोस्तों ये वीडियो कैसे लगा आपको ज़रूर कमेंट कीजिए और लॉन्ग डिस्कस करना चाहता हो तो कोई भी CRT tv का प्रॉब्लम का ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं Facebook page का एक लिंक देख के रखा है, वो Facebook page पर लिंक क्लिक करके आप आ सकते हो और Facebook page पर आप कमेंट भी कर सकते हो। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों इस तरह CRT tv का प्रॉब्लम रिपेयर करने के लिए मेरे चैनल पर बहुत कुछ वीडियो है, दो चार वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर देख के रखा है। तो दोस्तों वो एक वीडियो एक एक करके आप देख सकते हो।